जनपत बिजनोर की थाना शेत्र में नगर पंचायद सहानपूर के मोहला नदधाफान में 11 वर्ष के बच्चे की डूबने से मौथ हो गई साहानपोर के मोहला नदाफान निवासे जाहित का 11 वर्षिय लड़का इमरान पास में ही तालाब के पास खेलने के लिए गए हुए थे प्रत्याक्षित दर्शियों के अंसार बच्चा तालाब के किनारे पर बैठा हुआ था वहाँ पर पता नहीं किस तरीके से बच्चे का पैर स्तिलेफ हो गया और वह गहरे पानी में गिर गया जिससे उसकी डूबने से मृत्य हो गई लोगों ने बताया कि वहाँ पर यह तीन से चार बच्चे तालाब के किनारे खेलने के लिए गए हुए थे इमरान का पैर फिसलने से वह गहरे पानी में गिर गया बाकी साथ वाले बच्चे डर कर वहाँ से भाग खड़े हुए लगबग एक घंटा बीत जाने के बाद बच्चों ने इमरान के घर पर बताया तो वहाँ से परिवार वाले वा पड़ोसी तालाब की ओर दोड़ पड़े तालाब में कुछ लोगों ने पानी में चलांग लगा दी लेकिन तब तक देर हो चुकी थी इमरान की बोड़ी पानी में नेचे बैठ चुकी थी काफी तलाश करने के बाद महले के लड़कों ने इमरान की लाश को बाहर निकाला और तुरन तस्पता लेकर गए जहां पर डॉक्टर ने उसको मिरत गोसित कर दिया महले वालों का कहना है कि तारा में पहले भी कम से कम पाँच जिंदिगियां खत्म हो चुकी है इसमें चार से पाँच लोग पहले भी डूब कर अपनी जान गबा चुके हैं महले वासियों की मांग है कि इसमें मचली पाली जाती हैं इसके चारों और जाल लगाया जाए जिससे आगे कोई ऐसी घटना ना हो सके लोगों का कहना है कि जब बच्चा डूब रहा था तो मचली पालन करने वाले वहाँ पर मौजूद थे पर किसी ने भी बच्चे को बचा बच्चा का पेल फिसलिया वहां पर तिरहां तो यह बस्ति के पास है जो डबा पस्ति के पास जिए अप लोगों की ये इसमें मांगे होती है मैं तो करी कांड होगा है करीब आदमी है भी पछली को प्रक्राहिक इंदो किया नाम क्या तुम्हारा कहा रत्यों क्या हुआ है घटना कैसे घटी है तो जाते में पूदा तो यह कहा दूबा था यह जब दूबा तो तुम वही थे तो तुम मैं कैसे बाते चला यह बच्चे भाग रहा है थे तो फिर यह मिल गया तुम्हें तो इसको कहा लेकर गया फिर यह दो करके लिगाए कि क्या नाम है तुम्हें कहां रहते हो क्या हुआ यह लड़का जो एक्सपायर हुआ क्या नाम है इसका नाम क्या इसका इम्रान है आमिर है या इम्रान है तो यह कैसे कैसे हाथ सब्वा है यह बच्चों के साथ चला है तो यह क्या मच्छी पकड़ने कहते या खेलने के लिए वहां पर तो फिर क्या हुआ हुआ है किसे ने निकाला है उसे जड़ी रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बैल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करेंगें